राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका स्वागत है। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि चैत्र नवरात्रि जो है शुरू हो चुके हैं। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि माँ दुर्गा को प्रश्न करने के सबसे अच्छे दिनों में से माना जाता है। या दोस्तों, चैत्र नवरात्रि को जो हमारे हिंदू धर्म में माँ के जो भक्त होते हैं, बड़े ही धूमधाम और एक त्यौहार के रूप में नवरात्रि के दिन मनाए जाते हैं। नवरात्रि के दिन धर्म, कर्म, उपाय, यातना और साधना के लिए सबसे अच्छे दिन माने जाते हैं। इन दिनों में अगर आप भी चाहते हैं कि माता देवी, माता दुर्गा की कृपा आपके ऊपर अवश्य बने, तो दोस्तों नवरात्रि के इन नौ दिनों में माँ के सभी रूपों की पूजा आराधना आपको अवश्य ही करनी चाहिए। नवरात्रि के दिनों में माँ की पूजा करने से माँ भक्तों की सारी परेशानियाँ, दुख दर्द जो है हर लेती है और नौ दिनों में माँ जो है माँ की कृपा भक्तों पर बहुत ही जल्द बन जाती है। दोस्तों, नवरात्रि के जो नौ दिन हैं, ये वास्तुशास्त्र के अनुसार, हमारे हिंदू धर्म के अनुसार उपाय, यातना और साधना के दिन माना जाता है। क्योंकि दोस्तों, इन दिनों में हम जो भी उपाय व्रत करते हैं, उपवास करते हैं, उपाय करते हैं, साधना करते हैं, उनका परिणाम हम बहु, हमें बहुत ही जल्द प्राप्त होता है। क्योंकि माता रानी जो है इन नवरात्रि के नौ दिनों में हमें बहुत ही जल्द आशीर्वाद प्रदान करती हैं। दोस्तों, चैत्र नवरात्रि के शुरू होते ही जो है लोग देवी माँ की पूजा करने लगते हैं। इनके साथ ही लोग इससे जुड़े कुछ ज्योतिष उपाय भी करते हैं, क्योंकि इन दिनों में हम जो भी उपाय करते हैं, यातना साधना करते हैं, उनका परिणाम जो है हमें बहुत ही जल्द मिलने लगता है, जिसमें विभिन्न तरह की सामग्री का प्रयोग प्रयोग किया जाता है। यानी हम विशेष कोई उपाय करते हैं तो किसी विशेष चीज़ से ही उपाय करते हैं। कहा जाता है कि चैत्र नवरात्रि के दौरान नौ दिन देवी भक्ति भाव से देवी की उपासना करना अनिवार्य होता है, क्योंकि नौ दिनों माँ की आराधना करने से उन्हें प्रश्न करके हर मनोकामना को पाया जा सकता है। इसलिए क्या आप जानते हैं कि इसके अलावा ज्योतिष में भी बताए गए हैं कि जो उपाय करने से देवी दुर्गा की कृपा पाई जा सकती है। अगर नहीं तो दोस्तों, हम आपको आज के इस वीडियो में कुछ उपाय ऐसे बताने जा रहे हैं, क्योंकि जो ज्योतिष के नवरात्रि के नौ दिनों में अगर आप लौंग से जुड़े हुए कुछ उपाय करते हैं तो धन वैभव की प्राप्ति होती है। आखिर नवरात्रि में किए जाने वाले लौंग से जुड़े इन उपायों के बारे में, साथ ही इनकी किस्मत से क्या कनेक्शन है उसके बारे में दोस्तों आपको बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, नवरात्रि के इन नौ दिनों में पूर्ण श्रद्धा के साथ जो भी जातक ये उपाय करते हैं तो उनके ऊपर माता रानी की कृपा अवश्य ही बनती है।
दोस्तों, हमारे सनातन धर्म में लौंग का बहुत पवित्र माना गया है। पूजा पाठ आदि चीज़ों में लौंग का विशेष महत्व है। लौंग का प्रयोग स्वास्थ्य और स्वाद के लिए फ़ायदेमंद होने के साथ ही ये ज्योतिषीय उपायों में भी कारागार माना गया है। लौंग के प्रयोग पूजा के अलावा तंत्र मंत्र में भी किया जाता है, क्योंकि इसे ऊर्जा का वाहक माना गया है। अपनी किस्मत को बदलने और सपनों को पूरा करने के लिए आप भी चाहे तो लौंग के प्रचलित टोटके और उपाय जो है नवरात्रि के दिनों में करके आप अपनी सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। यहाँ दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिनों में लौंग से हुए, लौंग से जुड़े हुए कुछ उपाय अगर आप पूर्ण श्रद्धा के साथ करते हैं तो आपकी आपकी किस्मत ज़रूर चमकती है। माता दुर्गा की कृपा आपके ऊपर अवश्य ही बनती है। तो आइए दोस्तों, जानते हैं लौंग से जुड़े हुए कुछ उपाय जो आपको नवरात्रि के इन दिनों में अवश्य करना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको बता दें कि नवरात्रि के विशेष नौ दिनों में किए जाने वाले उपायों में इस्तेमाल किया जाने वाला लौंग बिल्कुल भी साबुत होना चाहिए। यानी जो आप लौंग इस्तेमाल करते हैं वह लौंग कहीं से भी टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, यानी कहीं से खंडित ना हो, वह एकदम साबुत होना चाहिए। ज्योतिष के अनुसार आर्थिक स्थिति को अच्छा करने के लिए नवरात्रि के दौरान रोज़ शाम के समय जब आप नवरात्रि के नौ दिनों में माता रानी की पूजा आराधना करते हो तो उस समय जो है दोस्तों आपको रोज़ शाम के समय जलते हुए कपूर में दो लौंग डालकर माँ की आरती अवश्य करें। जी हाँ दोस्तों, रोज़ शाम को जब माता रानी की पूजा कर रहे हो उस समय दो कपूर में लौंग डालकर माता रानी की आरती जरूर करें। मान्यता है कि ऐसा करने से धन से संबंधित परेशानियां दूर होती हैं, माँ की कृपा आपके ऊपर अवश्य बनती है। और ऐसे ही अगर आपके सभी बिगड़े हुए कामों को बनाने के लिए, जी हाँ दोस्तों, अगर आप बनते बनते बनाए काम बिगड़ जाते हैं या फिर लाख मेहनत करने के बाद भी आपको जो है आपकी मेहनत का फल नहीं मिल पाता है, तो दोस्तों आपको एक पान के पत्ते पर लौंग रखकर, एक पान का पत्ता लेना है, उसके ऊपर लौंग रखकर फिर अपने दोनों हाथों से माँ दुर्गा को पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ माँ के चरणों में अवश्य चढ़ाएं। विश्वास से किया हुआ काम आपके सभी बिगड़े हुए काम बनने लगेंगे और मेहनत का फल भी आपको जो है मिलने लगेगा। और ऐसे ही जिस युवक या युवती की शादी होने में किसी प्रकार की मुश्किलें हो रही हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में या फिर आप खुद की शादी नहीं हो रही है, कोई मुश्किलें आ रही हैं, तो आपको चैत्री नवरात्रि के दौरान अपनी आयु के बराबर लौंग लेकर पीले या लाल धागे में लपेट कर उसकी माला माता दुर्गा को अवश्य पहनाएं और इससे शीघ्र ही शादी के योग बनने लगते हैं। तो दोस्तों, अगर आप ये काम करते हैं तो माता रानी की कृपा आपके ऊपर अवश्य ही बनती है। और ऐसे ही दोस्तों, अगर आपकी कोई मनोकामना है जो काफ़ी अरसे से पूरी नहीं हो रही है, तो नवरात्रि के इन नौ दिनों में आपको एक ये उपाय अवश्य ही करना चाहिए जिससे आपको तुरंत मनोकामना पूरी होने लगेगी। तो दोस्तों, अपनी उम्र के बराबर लौंग ले लें। जी हाँ, जो उपाय कर रहे हैं उसके लिए जो आप अगर आप उपाय कर रहे हैं पच्चीस वर्ष के हो चुके हैं तो आपको पच्चीस लौंग ले लेनी है। इसे काले धागे में बांधकर माला बना लें। इसे नवरात्रि में किसी भी दिन देवी को अर्पित कर दें। इसके बाद आपकी मनोकामना पूरी होने की प्रार्थना करें। इसे तब तक गले में रहने दें जब तक आपकी कामना पूर्ण न हो।
मनोकामना पूर्ण होने के बाद एक जो वो माला आपने रखी है वो किसी जल में प्रवाहित कर दे। आपको ज़रूर जो है आपकी मनोकामना वो पूरी होने लगेगी। और ऐसे ही दोस्तों, शत्रुओं और विरोधियों को शांत करने के लिए नवरात्रि की अष्टमी या नवमी तिथि को 108 लौंग ले लें। इसके बाद हवन कुंड में अग्नि प्रज्वलित कर ले, फिर नवार्ण मंत्र पढ़ते हुए एक लौंग डाल डालते जाए। पूरे लौंग के समाप्त होने के बाद शत्रुओं और विरोधियों को शांत हो जाने की प्रार्थना करें। ये काम करने से आपको ज़रूर जो है फ़ायदा मिलेगा, यानी माता रानी का ये उपाय करने से आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा और बहुत ही जल्द जो है आपकी परेशानियाँ ख़त्म होने लग जाएगी। और दोस्तों, जिन व्यापारियों का काम ठीक नहीं चल रहा है या फिर जो कई बार व्यापार बिजनेस में मंदा चल रहा है, तो आपको नवरात्रि के नौ दिनों तक नियम से एक ही समय पान का बीड़ा माँ दुर्गा के मंदिर में अर्पित करें। व्यापार में सफलता और धन लाभ अवश्य होता है। घर परिवार में मतभेद रहते हैं या फिर घर में नकारात्मकता ऊर्जा का वास है, तो नवरात्रि में पान के पत्ते पर केसर रखकर दुर्गा स्रोत और दुर्गा जी की नामावली का पाठ अवश्य करें। नकारात्मकता ऊर्जा समाप्त हो जाएगी और परिवार में जो है आपके सुख समृद्धि बनी रहेगी। और दोस्तों, नवरात्रि में माँ दुर्गा चालीसा पढ़ने का विशेष महत्व दिया जाता है। हर दिन इसका पाठ करें। प्रति मंगलवार और रविवार परिवार के सदस्य पान का सेवन करें, घर में शांति बनी रहेगी। नवरात्रि में पान के पत्ते पर गुलाब के फूल की पत्ती रखकर माँ दुर्गा को अर्पित करें। धन में लाभ भी होगा और आपसे कर्ज से भी मुक्ति मिलने लगेगी। दोस्तों, पूर्ण पूर्ण श्रद्धा के साथ अगर आप नवरात्रि के इन दिनों में अगर आप ये उपाय करते हैं तो माता रानी की कृपा आपके ऊपर अवश्य ही बनती है। तो आप ज़रूर ये उपाय कीजिएगा। नवरात्रि में माता रानी की कृपा आपके ऊपर ज़रूर बनेगी और आप माता रानी की कृपा से सारी परेशानियाँ दूर होकर घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी।